हेलो welcome back दोस्तों, Kitchen Vloger UK सोलह में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे palak paneer. और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके लिए हमने दो प्याज, इनको हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। प्याज़ों को चॉप करने के बाद हमने लिए हैं दो टमाटर, थोड़े से लहसुन, दो हरी मिर्च और एक दो टुकड़े अदरक के। अब हम टमाटर को बारीक बारीक काट लेंगे। इसमें डालेंगे अदरक। अदरक के बाद इसमें हरी मिर्च डालेंगे और लहसुन। इन सब का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हमने लिया है पालक, ये एक गड्डी पालक है, इसको हम काट लेंगे अच्छे तरीके से धो के। पहले हमें पालक को धोना है, फिर उसके बाद इसको हम काटेंगे, फिर इसको हम बॉईल करेंगे। इसमें हमने लिया है लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी बॉईल करने के लिए। एक गिलास पानी इनफ है। और उसके बाद हम इसे बॉईल करेंगे। एक दो उबाल आने के बाद इसको हम बंद कर देंगे, क्योंकि पालक अच्छे तरीके से बॉईल हो जाती है एक ही उबाल में, तो इसको हम ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे। और फिर जो हमने पालक बॉईल की थी उसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये हमने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। जो भी हमारा पालक का पानी था और पालक थी उस सब का हमने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। हमने लिया है लगभग ढाई सौ ग्राम पनीर। इसको हम काट लेंगे क्यूब्स में इस तरीके से। और फिर हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे लगभग दो से तीन चम्मच ऑयल, दो से तीन बड़ा चम्मच ऑयल। और इसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, दो लाल मिर्च सूखी हुई, और उसके बाद हमने जो प्याज काटे थे उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे तरीके से पकाएंगे प्याज को। इसको हम चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना।
उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे और इस पेस्ट को भी अच्छे तरीके से भूनेंगे। जो टमाटर हैं वो अच्छे तरीके से पकनी चाहिए, इनको अच्छे तरीके से हम पकाएंगे। ऐसे ही भूनते रहना है जब तक ये टमाटर तेल न छोड़ दें। देखिए, अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से चलाएंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। स्टार्टिंग में आप कम नमक डाल सकते हैं, उसके बाद अपने अनुसार। इसमें डालेंगे हम आधे चम्मच हल्दी, आधे चम्मच धनिया और लगभग एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इसमें हम डालेंगे छोटी इलायची और बड़ी इलायची, दो बड़ी इलायची और तीन चार छोटी इलायची तो यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे तरीके से पकाएंगे और मसालों को भी थोड़ा भूनेंगे जब तक मसाले तेल ना छोड़ दें। उसके बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने पालक का पेस्ट तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। उसको अच्छे तरीके से हम पकाएंगे लगभग एक दो उबाल आने तक। गैस की फ्लेम को अब हम तेज़ कर देंगे। जब तक हम मसाले भूनते हैं तब तक हम गैस की फ्लेम को मीडियम करते हैं। उसके बाद अगर हमें वो जल्दी से बॉईल करना है तो हमें गैस की फ्लेम को तेज़ करना होगा। इसको हमें अच्छे तरीके से पकाना है। और अब हम इसमें दो उबाल आ चुके हैं। उसके बाद हम इसमें जो हमने पनीर रेडी किया था काट के क्यूब्स में, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। पनीर ऐड करने के बाद इसमें हम डालेंगे कस्तूरी मेथी, आधी चम्मच क्रश करके हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये हमारा palak paneer रेडी हो चुका है।
आप इसे पूरी के साथ, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। देखने में बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। और इसमें हम ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा घी, जो कि इसके टेस्ट को थोड़ा और इन्हेंस कर देगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.